शीरा तेरा देख कैसे हैं आप सभी आप सभी आप सभी बहुत अच्छे होंगे तो सबसे पहले मैं आपको दिखा दूँ यह कमल पुश्प ही नाम है इस प्लांट का आज मिलाई हूँ सो देखें बहुत प्यारा है नहीं सो लब यू मुझे प्लांट से बहुत प्यार है तो चलिए आप लोगों के लिए टू पाइल्स लेकर आई हूं और दो पाइल्स में हम देखते हैं कि आपकी पार्टनर जो है क्या एक्षन लेने वाले हैं आपके रिलेशन में नेक्स्ट और साथ में एक मोनो लॉजिक से आप लोगों के लिए गाइड़न्स लिए तो फॉर्स्ट और सेकंड जल्दी से चूज कर लिजे मेरी जाम और श्री राधरा का नाम लेते रहिए और चलिए दिखते हैं क्या है फॉर्स पाइल यह आपने चूज किया तो फॉर्स पाइल प्लीस यूनिवर्स पताएं ओके तो देखिए फॉर्स पाइल वालो आपके लिए आया है यह दि आपके येस अगर आप लोग नो कॉंटेक्ट में हो और आपके परसन आपसे बात करना चाहते हैं और यूनों उनके दिल के अंदर बहुत सारी चीजे हैं जो ओवर्फलो है वो अपने आपको रोक नहीं पाते हैं बट कहीं न कहीं वो इनसान जो है बहुत सारी ओफ्शन्स है उनके पास हो सकता है फैमिली हो, कैरियर हो, कहीं पे उनको अदर जगा पे भी काम हो सकता है उनका एक स्नेकी वीएवियर है यानि कि आप लोग का रिलिशन जो है कभी तूट जाता है तो इस तरह की हो सकती है रही हुई पास्ट में हो बट अनफोचली यहां पर यह भी मुझे नजर आ रहे हैं कि आपके परसन किसी फादर फिगर अब यह जिन से मैच होती हो वो ले सकते हैं यह फादर फिगर इंसान हो सकते हैं या फिर मुझे जादा तर हो सकती है आप लोग के फ्रेंड सरकल में या फिर उनके फैमिली मेंबर में जिन से वो डर रहे हैं कभी-कभी इनको ऐसा भी लगता है कि शायद किसमत में ना है या फिर है इन सभी ऑफ्शन के बावजूद भी यह परसन कहीं ना कहीं आपको ही अंदर बसाए हुए है लेक चलना पड़ेगा या देखने कैसे यह सारे गेरा में है और एक यह आपका हार्ड लेके मैं कह सकती हूँ तो इस तरह से आपके परसन की है बट येस इस परसन को आगे के नेक्स डेक्शन में इनको यह यकीन है कि हमारा डिवाइनिक कनेक्शन है इशो ने हमें मिलाया है और यह आपको मैसेज जरूर करेंगे यह आपको मैसेज करने के लिए कभी भी किसी वक्त जो है और यह कभी भी है अच्छा है तो यह रेडिंग के बाद ही आप देखने को आपको मिल सकता है क्योंकि इनका जो है इमोशन ओवरफलो है बहुत ज़दा बहुत ज़्यादा है और इनको कहीं न कहीं डिवाइन से इनको ज़्यादा मैसेज मिल रहे हैं कि ये connection प्रमात्मा का है ये connection एक spiritual है तो इनको ये चीज ज़्यादा ही खाय जा रही है ये आने वाने टेम में हो सकता है ये options को अपनी life से हटाएं और ये आपकी तरफ मैसेज करें अब चलिए देख लेते हैं guidance क्या आ रहा है relax relax cancer की यहाँ पर आ रहा है और union याई twin flame देखो जैसे कि मैंने कहा snakey याई कि ये twin flame connection भी हो सकता है जैसे कि divine connection आपके person को एहसास है तो ये ये divine का message है आपके लिए relax हो जाएं आप इस connection को लेकर ये connection आपका कहीं नहीं जाने वाला है सच में ये जिरो ने भी पाइल वन चूस किया है यू आर वैरी लग्की सम्हाव आप लोगों का जो है twin flame connection है ये ज्यादा तर twin flame के लिए है और ये divinely guided है तो तरफोजली ये जो है आपके person next action यहीं होगा कि वह आप तक एक message दे कि हां क्या आप इस connection के लिए ready हो या दुबारा से patch up करना चाहते हो मैं बहुत ज्यादा कुछ इस connection में समझ पाया हूँ और कहीं न कहीं इस connection में जो है आपके person जो है बिल्कुल इस connection को छोड़ना नहीं चाहते हैं और इस connection पे काम करना चाहते हैं देखो मैंने कहा काम करना चाहते हैं आपके सामने ही मैंने काड उठाए हैं तो यह आपके person जो है इनका next action यह है कि यह आपकी तरफ किसी भी तरह का कोई ना कोई action ले जिस तरह से यह connection में आपका tower moment है वो tower moment को खत्म किया जल सके तो बहुत अच्छी रेडिंग आई है यह जादा लंबी रेडिंग हम नहीं करेंगे बट जो भी है बहुत प्यारी रेडिंग आई है चलिए हाई हलो मेरी जान श्री रादे रादे यह जिनों ने भी पाइल टू चूस किया है उनके लिए देख लेते हैं श्री रादे आपके में तो कोई puzzle या कोई चीज नजर नही आ रही है मुझे actually में क्या है आपके person को सबसे पहले मैं आपको बता दू कि आपके person यह जानते कि आप कहीं नहीं जाने वारे चाहिए सालों साल अपने प्यार का offer लेकर बैठे रहें कहीं भी रहें यह आप कहीं नहीं जाने वारे यह जब भी आपके पास जाएंगे तब आप इनका स्वागत करोगे फूलों के साथ हो सकता है यह एक message करें आप 100 message कर दो आप इनका wait करोगे इनको यह पता है तो see अभी यह जो है जहां कहीं भी है अगर आप no contact में भी हो तो यह बड़े relax है बहुत थंडे थंडे इंसान है इनके पर कोई शिकस नहीं होगी कि हाँ आपका no contact है या आप लोग बात चीत नहीं कर रहे हो या कुछ हुआ है मुझे यहां पर ज्यादा major चीजे नजर नहीं आ रही है unfortunately आप लोग ऐसा हो सकते है कि आप लोग जो है सिर्फ जो होता है न कि भी अरे हमारे में चलता रहता है चलता रहता है तो इस तरह का connection नजर आ यह देखना चाहते है कि आप इनके लिए क्या करते हो तो एक यह funny सा मैं कह सकते हूं immature है थोड़ा connection को हलके में भी नहीं ले रहे हैं और seriously भी नहीं ले रहे हैं इस तरह के immature person है इनको जिमेदारी भी नहीं लेनी है proper और यह को कि भी छोड़ना भी नहीं है इस तरह की मुझे energy feel हो रही है बिल्कुल इनको पता है कि आप workaholi है या फिर आप जो चीज ठान लेते हो आप करते ही करते हो और आप बहुत ही मतलब dependent नहीं रहते किसी पर मतलब कहने का मतलब यह कि आप बहुत महनत वाले भी हो सकते हो और अपने खुद के पैर पे खड़े हो तो इनको ज़ confirmation दे दिया है universe ने तो मतलब कहने का मतलब साफ साफ clarity यह है कि इनको लगता है कि आप अगर यह आपसे बात नहीं कर रहे हैं तो आप unfortunately ऐसे हैं जो आप अपने आपको understand करते हैं आप रोने दोने वालों में से नहीं हो और तो यह भी बहुत रिलेक्स है इनको पता है कि आप क जटके में मैं इस connection को सही कर सकता हूं तो आपके person की feeling है तो इनका next action अब मैं कहूं तो थोड़ा सा डिले है बड़ पैशन के साथ ही आपके पास आ रहे हैं यह इनसान जैसे की होता है नहीं मूर चिपा के भाग जाना और फिर नहीं ऐसा कुछ नहीं है यह इनसान आने के ल balancing balance नहीं मन पाया तो balance करते हुए आपके साथ आ रहे हैं या फिर justice देना चाहते हैं तो next action इनका यहीं रहेगा कि यह आपको justice देंगे भले ही इन्होंने कुछ भी नहां बिल्कुल मैंने सोचा कि भी आकि क्यों justice वहीं इस चीज़ आगे justice यह इस चीज में देंगे यह आपक इसे cold behavior किया हो तो उसका मतलब किसी ना किसी बात का यह आपके सामने जो होते हैं ना सफाई देना या फिर सफाई मैं कैसे समझाओ जैसे कि भी हम अपनी बात रखना तो यह उस मौके की तलास है जब इनको यह वो मौका लगेगा कि हाँ अब यह सही ताइम है उसी समय यह इनसान आपके पास आएगा और यह सारी चीज़े जो चीज़े हुई हैं आपकी connection में वो connection की जो है बाते आ आप तक पहुचाएगा बहुत सोच विचार करके इनसान आएंगे definitely आएंगे यह family oriented इनसान हो सकते हैं तो यह आपके पास marriage proposal के साथ आएंगे और you know अभी connection का चाहे कुछ भी रहा हो बट जो भी है यह इनसान आपके लिए loyal है ठीक है तो चलिए अब हम देखते हैं आप लो इंगी guidance open up to change अक्रीएस मूं आया है काड में तो open up to change यानी कि आपको अपने या तो भीचारों को change करना होगा या फिर आपको एक ख़त में change लाना होगा या आपका relation change होने वाले हैं या आप दोनों को change होने की ज़रूरत है तो डिवाइन आपसे कहरी कि कुछ चीज़े हैं जो चेंज करनी है आपको अगर आप हद से ज़्यादा इन पर डिपेंट हो या आप कुछ एक ही चीज़ को लेके लिए बैठे रहते हो तो आपको अपने इमोशन में चेंज करना है अगर आप इनको पहले बहुत ज़्यादा इमोशन दिखाते हैं तो आपको थोड़ा कंट्रोल करके चलना होगा आपको हर तरीके से मतलब एक तरीके से बैलेंस होके चलना है और कहीं ना कहीं यूनिवर्स आपको चेंज दिखा रहे हैं कि बहुत जल्दी आपका ये मुझे यहाँ पे वाटर साइन भी नज़रा रह कि इमोशन आपकी चेंज़स होने वाले हैं अगर आप बहुत जादा हाइड हो अपने इमोशन से आपने अपने अपको दिखाना बन्द कर दिया है तो कहीं न कहीं कि वो दुबारा से बेढ़ होने की तादार पर रहे हैं या फिर आप बहूत highly जू है ज्यादा ही आप उसे संसीवर आप जिसे कि बहुत जल्दी ही बहुत नाजुक इंसान हो तो आपको एक मजबूत इंसान बनने की शुरूरत है और शायद आप आने वाले समय में अपने आप में बदलाव देखोगे तो यह थे आप लोगों के नेक्स्ट एक्षन आपके पॉर्सन के तो अगर आप लोगों को रीडिंग अच्छी लगी हो तो मैं दियर आपका दिल करे तो एक लाइक कर दीजिएगा और शेर कीजिएगा कमट कीजिएगा अगर नहीं तो कोई बात नहीं मेरी जान श्री रादी रादी का नाम लेते रही है आपका भी भला मेरा भी भला है ना तो थेंक्यू श्री रादी रादे